नमस्कार स्वागते आप सभीका मैं हूँ आपके साथ बबली शर्मा बीजे पीच समर्तित नपा अध्यक्च सुबास गुपता की खिलापा कुछ पार्सातों के जरी अविस्वास प्रस्ताब दीजाने के बाद नपा सदन में राड छड़ी हुई है तरसल सदन में पड़ीज फूट के बाद एक के बाद एक धांदलियां और घोटाले उजागर होने लगे हैं शहर की गलियों के निर्माड और प्रानी इंटर लॉकिंग टाइलों को लेकर बीते काफी समय से नगरपाली का प्रशासन पर सवाल उठ रहे हैं इस मामले को लेकर पूर्व नपा अद्यक्ष राम निवास ने अपनी कारेले में प्रेस वार्था की उन्होंने आरोप लगाया है कि विकास कारेयों की आड में जम कर धान ली हुई है शहर के विभिन वार्डों में बनाई ज़ा रही गलियों से उखाडी गए लाखों इंटर लोकिंग टाइल्स कुछ पासों ने मिली भगत कर बेच दी है पूरों नपा अद्यक्ष ने गलियों के निर्माण की उच्चे इस तरी जांच करवाई जानल की मांग की है टाइल्स घुटाले पर नपास सचिव ने कहाए कि उनके पास टाइल्स बेचने की कोई शिकायत नहीं है जो लोकिंग टाइल्स पार कोई बढ़ता है इनके कोई प्रैर्ण बनाने की कोई फैक्ट्री है इंते सच्टे बाव में कोरूनाईजरों को बेच देते हैं और कोई भी आदमी जाका बात करो दो सच्टे बाव के अंदर ने पास है वे खादी बंदार के अंदर ने पास है अपना कॉंड में और जो नहीं कलोनी जो बनी है राइपरा रोड पहे है और उर्टी तेमार डेलों पहे भी गई है इंता जिनका लोग वह ना बिचारे चुप आदी में बताने नी पैसे देगा लिए रखा नगर पालिका भी क्रोड कि लिए तो किकी जो कोही रहा है या कहीं कि गई है तो नहीं एसा कोई मामला मिलत हैं मने पहरे सरकार में महिला और बाल विकार समंत्रा यले खेल और यूवका करकरम की ओर से साहिएक तरूप से किया गया था बेटी बêmesचाो बेटी पढ़ाो करकरम के भागीदार विभैन बेभाको कि ओर फिलक दी पर उपायक्तन्रोल सोनल गोयल ने कहाए को आप सबकी भागीदारी से जज़जर जिला में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कारिक्रम के एक जन अभ्यान बन चुका है कन्या भ्रून हत्य जैसी बुराई को रोकने के लिए अब हम सभी को आ गया ना होगा ऐसी घटां को सुचना देने वालों को नगत पुरुसकार देने का भी प्रावधान किया गया है ग्ष्जर जिले को समान दिया गया 24 जन्वरी को मानिक केंद्री मंत्री जी ने नेखन ज़ेंग दिया जड़्जर जिले को अन्यारी ज़जर जिले की फूरी हमारी जाता है उनके लिए उनके लिए पड़ी उफलब दिन मैं मानगी है, रुधान मंत्री जी और माननी मुख्य मंत्री हर्याना स्री मनुहला जीके में विप्तों में जितने भी विभाग यहां काम कर रहे हैं, वुशेश रूप से, डव्यू सीडी विभाग, एजुकेशन विभाग, है लोग लेके गए हैं, जिसके साथ परिणाम देखने को मिल रहे हैं। तो विभाग के अधिकारी जो निचले सतर पे पूस्ट हैं, आशा अकन बड़ी वरकर, वो हमें सूचना तुरंट दें। और साथ ही साथ हमने पीसीपे अंडिटी एक्ट के अंदर भी, म्टीपे एक्ट के अंदर भी कुछ इनाम की भी खोशना की है। वही हमना नगर के कसवा खिर जुरावाद के बेलगर गाउं इस्तित पूरो मंदरी निर्मल सींग के घोड़ों के फॉर्म हाउस पर दो जून को एक खून से लगपत 6 साल की मासुम की लाश खायडी में पड़ी मिली है। और उसका परिवार उसे दिंदार ढूंटा रहा है कि जब लड़की की लाश मिली तो उसे देखते ही परिवार के लोगों के पाउतले से जमीन निकल गई। पुलिस ने इस मामले में जाच करने के बाद फॉर्म हाउस पर गाउं काम करने वारे देवी सिंग को हिरासत में लेकर जब पूछताच की तो पुलिस के सामने जो आरोपी ने बयान दिये वह चौकाने वाले थे और इन बयानों में हैवानियत देखी जा रही थी। आरोपी देवी सिंग ने माना है कि उसने मासूम बच्ची को रोते हुए देख उसे गोद में उठा लिया और बाद में उसे एक इंजेक्सन लगाया जिससे वह बेसुद हो गई बता दे कि देवी सिंग ने जो इंजेक्सन मासूम को लगाया था वह घोड़ों को बेहोस कर करने के लिए लगाया जाता था देवी सींग के खिलाफ पुलिस ने पुक्ता कारवाई की और उसे जेल भीज दिया लेकिन इस मामले में फास्ट ट्रेक कोट में आज फैसला सुनाते हुए यह कह दिया गया कि आरोपी देवी सींग ने बड़ी ही क्रूरता से हैवानित की थी और कुस खता ने क्या होगा आग जनकी में क्या कुस खता ने के सीजन इसमें ही आया है कि लर्णर्ड एडिशनल एडिशनल एंसेशन जज़ज मिस्टर अब्दलमाजी जी ने सेक्शन तिनसो अठाथाइस में आर टैन यर इंप्रिजनमेंट विद फाइन ट्वंटी फाइ सेक्शन तिनसो अबी रिगरेस इंप्रिजनमेंट तिल लास्ट ब्रीथ आफ नार्नौंत के राज़की वरिष्ट मादेवी विद्याले में लगवक एक हजार बच्चों ने मोदी की रेडियो पर मन की बात का कारकरम सुना और बच्चों ने इसे बहुत सीख ली स्कूल की शात्रा रेणू अंकीता सोनिया ने बताये क् udi की मन की बात सुनी जोकर परिख्चाओं से सिंया इसमें बताया गया कि विद्यारती अमकी बच्चों को समय डिपिरिसल्रेश्ण में नहीं आना चाहिए हमें परिक्षां को बोघ नहीं समझना चाहिए हमिन परिक्षा में मिल लगा करता, जाए हैका फायदा हुआ, मॉदी ओन्धा के सजा अरिक्षा में चांट है, प्रधान मंटरी ने तिसमें पता गया थो, मॉधी को सबस्क्राइब करने चुरू को मिलेफ हैं, आ की प categories, उनी चांट हैं! साय है तो प्रिक्षाइद होगा इस में देप्रेशन howard लेती हैए में डिपरेशन निया थे हमें इप यह पोज़्ी दिहां ओने तो फाइदय होगा था यह तो फाइदा होगा इस इंब और फाइदा यमनानगर के सबजी मंडी से चुन्द कदम की दूरी पर पुलिस के हाथ एक ऐसा ट्रॉक लगा है जो पिछले एक सपता है से लावार्स ख़ड़ा था लेकिन जो पुलिस ने इस ट्रॉक की जाज की तो पता चला कि यह ट्रॉक अवैद शराब से ब्रहा हुआ है फुलाल केमाली के तलास चुरू कर दी है डिल tuhक में लगए 900 पेटी के Κरीव शराव बता ही जारही है ट्रक 10 ट्रैरी होने के कारण यह अंदाज लगा जा रहा है कि इसमें Flying 902 पेटी अवैध शराव है पुलिस ने ट्रक को कोई भी बिल आदी नहीं मिला को दो चोटी काड़ी में 600 एक जिए तो देखने के बाद इपास लुकर भी तो गाड़ी खोलने के बाद या पेटी देखने के बाद भी बता पाई अभी हम v लिए थी कि इंडुस्टिल एरिया में ट्रक खड़ा जिसको हम ट्रक को लिए पर ले गाए तेथाने में और हमने एक साइज स्टैफ को बुलाया था क्योंकि हमें शक्ता चाहिए इसमें दारू लोड है तो हमने खोल के देखा है इसमें विसकी की बोटल है कि मास्टर प्रीम सुझे साथ के लिएक कि मह向 कज्वे क के वारड 3 नागरिक शिवर का पानी पीने को मजबूर है शिवर के पानी से हाथ धूते हैं और शिवर के पानी से नहाते शीविर के पानी से कपड़ेवीद होते हैं और बात यहीं खतम नहीं होती però को भी शीविर का पानी पिलाते हैं उन्हें शかった मेहम कश्वे के वाढ़ नंबर दो मेंने केवल व्य्क्षियों का स्वास्ते स्वक्षत है को देश पहुंच रही है कि आपकी लाइन को ठीक कर दिया गया है और अब साफ पीने का पानी आपकी लाइन में आ रहा है कि आरे वार्ड के अंगर सप्लाई के साथ यूद का पानी आ रहा है करीब एक साल सी समस्या है इसको बार-बार साफ लिखित में भी दिया गया और टेलिपोन पर भी संपर्ट किया गया जो बार-बार अस्वासन देता रहा एस्डियम साफ को भी दरखास दी गई पानी साफ आ रहा है आज आपको देखा है पानी सप्लाई के साथ सीवर का पानी आ रहा है जो फीने के योग्या नहीं है जिससे वाडवासी भीमार पड़े हैं जो स्विट्र में है जिसकी समस्या कोई समाधान ने कर रहा एक साल से पानी आ रहा है और जूसरी बात ही एक तीस आदा गंटा पानी चोड़ते हैं जिसमें हमने पंदरा मिंट पानी नारियों में चलाना पड़ता है सब्सक्राइब करना के अधिनस्त गाउं के किनाला में पावडा रोड पर गोवंश से भरा एक ट्रक पकड़ा गया है जिसमें आठ बेल ठोश ठोश कर बने हुए थे मिली जानकारी के अनुसार किनाला से पावडा रोड पर गोवंश से भरा ट्रक किसी कारण वस खराब हो गया और ग्रामिडों को आते देख और तसकर भाग खड़े हुए ट्रक में हुई हजचल से जब ग्रामिडों देखा तो ट्रक के अंदर आठ बैल ठोश ठोश कर भरे हुए थे जिन में से एक बैल तो बुरी तरह जखमी था और लहलुहान हो चुका था ग्रामिडों ने इसके सुचना उकलाना पुलिस को दी उकलाना पुलिस ने मौके पर पहुंचकर ट्रक को आपने कब्जे में लेकर कारवाई शुरू कर दी पुलिस जाज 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 दिकारी का नुसार यूपी नंबर के इस ट्रक में तसकरी के लिए बैल भर कर ले जाये जा रहे थे और पता चलने पर तसकर गाड़ी छोड़कर मौके से फरार हो गये जबकि बैलों को सुरक्षित गोशाला में भीज दिया गया है फिलाल पुलिस आगामी कारवाई करने में जूटी होई है हमने देखा कि इसके अंदर पांशाते सुने बैल है जो ये गाड़ी यूपी की है जिसके इसका नंबर प्लेट भी है और ये गाड़ी जो वो लोग थे वो एक छोटी गाड़ी लेकर फरार हो गई है अधुनिक अंबुलेंस से फत्यावाद स्वास्ते विभाग लेस हुआ है दरसल जिला को 10 नई अधुनिक अंबुलेंस में CCTV लगे हुए है और रवायमेट्रिक हाजरी भी दर्च होगी मरीज को लेटाने के लिए आटुमेट्रिक स्ट्रेचर की सुविदा भी दी गई है अंबुलेंस के कंट्रोल रूम के फ्लीट मैनेज़र बोले कि आधुनिक टक्नीक से लैस अंबुलेंस सेवा से मरीज को बहतर अंबुलेंस सेवा मिलेगी जो नई अंबुलेंस भीजे हैं उनमें से सिटीवी कामरे लगे हुए हैं की सुविदा इसमें तो इतादे कामरे भीजेता हैं किस वर्मेंट अफ अर्याना की तरफ से 10-10 मुल्डस गाडियां फट्वाद को आज मिलिये जी वारे परास पहले गाडियां थी उत पुरानी गाडियां और पुराणी गाडियां कंडम के लाएक हैं, łगगव गा में रिप्लेश गाडियांस अभेले दाइफ रखाए हैं, वे और फेल्ड में दी जाएगी। अच्छी सुविदा दी हुई है पाकि सारा कुछ अभी जो है टेक्निकलाइस में ओनलाइन सिस्टम है सारा जैसे बायोमेट्री का टेंडेस होगी अंदर सीची टीवी कैमरे भी लगे हुए हैं तो मरीज की जो देखरेख है यह अम्टी दिवारकी जाती है उसका भी पूरा केमरा है उसमें जो है ड्राइवर को भी खल को कोई दिक्कत ना आए तो वो सारा रिकोर्ड इसमें मेंटेन होई गाड़ी का तो मतलब लोकेशन देखने के लिए इस तरह की अच्छी सुदाइं दे रखी गाड़ियों की पध्यवाद में चोरी की वार्दात लगतार पाई थी कि चोरों ने फिर एक दुकान में वार्दात को अंजाम दिया है डी एस पी रोड इस्तित वर्श मुबाइल शॉपर चोरों ने बीती रात सेंद मारी कुछ कर दुकान में रखे हजारों रुपी की कीमत के नए और पुराने मुबाइल के सासाथ नगदी और पांच बजे आगे दुबाइला शुबाईल शुबा आकर किसी ने आत उताया है कि दुकान के च्टों गरे टुकता पाड़े तो दुबाइल में आकर समाला तो सेकिन एट फोन पोरे जैक सार गोबी ने पड़े निवा है दोटने जोटे हो आज तो एटफोन है फोने पर्यावरान प्रदुशन नियंत्रन और रोक्थाम पराधिकरण के चेर मैन भूरे लाल की डाट का असर अब देखने लगा है भूरे लाल की डाट डपट से तरी सहमी नगर परिश्वद ने अपना एक्शन प्लान तयार कर लिया है और नगर परिश्वद अब कूड़ा डं सके 20 जैन्वरे को भूरे लाल ने डंपिंग ग्राउंड का निरेक्शन किया था हमारा जो मेन एक्शन जो प्लान है डंपिंग जो साइट है उसका एक तो बाउंडरी वाल का हमने टेंडर करती है जल्दी वहां काम शुरू कर देंगे हैं अब प्राइबेट संस्तान भी आगे आने लगे हैं कॉलेज के प्रांगण में करीब 45 कंपणियों ने हिस्सा लिया और करीब 500 विध्यार्थियों के आवेदन के लिए गए जब मेले में आए कंपणी प्रतिन इधियों ने कहा है कि देश के प्रधान मंतरी नरन मोदी देश के यूवां को रोजगार देने चाहते हैं और उसी कड़ी में यहाँ भी सेक्ट यूवां को रोजगार किया गया है वही ऐल्सी भारादवाज ने बताया कि हाष्याण के विभिन लेज में जिलोंसे सेक्ट यूवां मेले में नेपवाश्यों के लिए सब निक्री बेइ कितनी कंपनियां आज हैं बच्चों के लिए और मिभी फाइव फॉर्स अभी लिगोरान है अभी की बात करें तो अभी तक कितने स्टूडेंट्स की जॉब लग गई होगी और कितनों का क्या रजिस्ट्रेशन हो गया होगा रजिस्ट्रेशन में मोर दर फाइव हंने स्टूडेशन हो चुका है बखी के इंटर्विव अभी कंटीन्यू है तो एट लाश्ट सामधत को पता चल पाएगा कितने बिच्चे अरज हो चाहेंगे उसके पास क्या उद्देश से रहा है स तो देश आगे तरक्की करेगा तो उसी कड़ी में हमने भी एक थोड़ा सा अपना स्वयोग दिया है कि बई बच्चों को अच्छे से अच्छा उनको प्रवाइड कराई जाए और अच्छी जिए पर उनको प्लिस कराया जाए जदी हमारा जो देश है उसकी जो बेस है वो हो है हमारी बच्चे ओंकी इंजिनियर्स या टेकिन केल परसंदी हमारा देश का जो मैन बविष्य है बोगा जैब यहीं हमारे मोदिश की में उसी में हम आगे बढ़ रहे हुग हुज से हम अपनी पढ़ाई करते कोई उसकी पड़ाई ओ सित और वे उसका बार द्याओन हो मुनाफिक के चक्कर में खाल सामिकरी में मिलावट करने की बात तो अक्स सामने आती है लेकिन अब एक ऐसा वीडियो सामने आया है जो नकिवल आन जनता की बल्कि शासन और प्रशासन की आखों को भी खोल कर दगे क्या वीडियो में अनाज जी की बोरियां से भरे एक ट्रक पर पाइप के सहरे पानी का छड़काव किया जा रहा है ट्रक में कोई एक या दो फिर बीर्स पचास बोरियां नहीं हैं बल्कि अनाज की सेगड़ बोरियां ट्रक में लोड थी ट्रक एक सर्विस स्टेशन के समी भी खड़ा किया गया जहां पानी की पाइप के सारे काफी देर तक पानी का छड़काव किया जाता रहा इस पूरे गौरक धंदे को देखी रहे एक ग्रामी ने इस अपने मुबाइल में कैद कर लिया और उसे शोशल मेडिया पर वायल भी कर दिया पर उसमें कुछ मिला नहीं किसी ने शिकायत की थी वह शिकायत सच नहीं पाई गई कि वो दो दिन उसकी जांच उखती रहे कि कुछ नहीं मिला अब इस वीडियो की जांच करवाए जाएगी इसमें था क्या पहले तो यह देखेंगे कि धान तो मेरे इसाब से होनी की समाद में बिलकुन निल है गुदामों से गें उठ रहा है किसी वेपारी ने उठा के रस तो वहां देखा कि एक गाड़ी आई गोड़ा कनका लोड था और ड्राइवर जैसे उत्रा उतरते ही सर्विस स्टेशन पर गया और वहां से पाइप लेगे बोरियों में भी गोने लग गया लग बग 10 मिंट तक वह पाणी डालता रहा तब मैंने वीडियो बनाने शुरू यह गटना है जी बीगड़ की सर्विस स्टेशन की बलाल मेर साथ इस ब्लेडन में तना ही ख़बरों का सिलसिला लगाता जारी है नमस्कार